चलो खेतों का काम तो सब खतम हो गया अब स्कूल के लिए निकलता हूँ वरना लेट हो जाएगा वैसे मैं सोच रहा हूँ के टीम बाइक लेलू आज कल की निभियों को बहुत ज्यादा पसंद है अरे ये क्या हो गया टायर वट गया अरे धन्नो तु तो बुरा मान गई या अब मैं स्कूल के टाइम से नहीं पहुच पाऊंगा और अगर टाइम से नहीं पहुच पाया तो सौर मुझे क्लास के बाहर निकाल देंगे इससे अच्छा है मैं आज स्कूल ही नहीं जाऊंगा अरे जादू देखना आडम पढ़ाई लिखाई करके बहुत बड़ा प्रो प्लेयर बनेगा और मेरा नाम रोशन करेगा आहा ताओ आडम चाचा हमारा नाम ग्लोबल में लाएंगे आहा ताओ एक दो जादूगर देदो आज ही रिजियन टॉप कर लेता हूँ अरे बेटा आडम तू यहां क्या कर रहा है इसकूल नहीं गया अरे ताओ वो आज बैक का टायर फट गया इसलिए नहीं गया नहीं बेटा पड़ाई लिखाई बहुत जरूरी है वरना लड़की वाले लड़की नहीं देती आताओ पर मैं अब स्कूल कैसे जाओ अरे मकबूल भया पहले स्कूल मत लेना पहले नदी किनारे लेना वहां से हिपो को पिक करना है स्कूल के लिए बाप मसाई आडम अभी तब क्यों नहीं आया साला उसकी वज़ा से मैं स्कूल के लिए लेट हो जाओंगा अरे आ गये अब जल्दी से बेच जाओ देन खटोले में स्कूल मत बूल भया आजाने दो आवेसे भी अब स्कूल के लिए लेट हो रहे है सुनो नूबरो मैं इस क्लास का मॉनिटर है मेरे खो फिन डॉप साइलेंस मांग था अके ब्रो होगा थेया चाचा मेरे को सभी लड़के भाव बुलाएंगे और लड़की या बाबू ठीके भाव येलो हमावे मान निया सॉर आ गए बुद मॉर्निंग सॉर बुद मॉर्निंग बतो बेच जाओ सॉर हम खड़े ही कहा हुए ठे जो बेच जाए चूप नूग्रो फाल तुकी बक्वास मत करो चलो मैं अब सबकी अटेंडन्स लूँगा चलो रंग बे रंगी टटियो और क्रिमिनल्स प्रेजन्ट सॉर सकूरा और सकूरी प्रेजन्ट सॉर सकाइलर और डाइनोसॉर ओई प्रेजन्ट ओई अरे प्रेजन्ट सॉर आ गया अरे तुमारा दोस्ट धीकू किजर है अरे बाबू मुसा सॉर आ गया प्रेजन्ट ठीक है जाओ बेट जाओ अपने अपनी जगह पे चलो बच्चो तो हमारा पहला चेप्टर स्टार्ट करते है secret tips of one tap अब यार मेरा plan fail हो गया ओड़े आडम सासा क्या ही entry मारी है आपने तो तो बच्चो अगर आप rank खेल रहे हो और आपके सामने enemy आ जाए तो आपको उसके सामने aim करना है और उसे pass आने देना है वो अगर लड़का हो तो उसे one tap मार देना है और अगर लड़की हो तो team up करना है और अपनी सारी loot drop कर देनी है और उसे बोलना है आज से मेरी सारी loot और मेरा दिल तुमारा है फिर उसे emote दिखाना है अगर वो भी सामने emote दिखांए तो समझ लेना मामला set है फिर आपको उससे उसका नाम पूछना है और अगर उसका नाम एंजल प्रिया हो तो जल्दी से उसे one tap मार देना है क्योंकि वो लड़की के फेश में फेडिया है तो सब कुछ समझ गये ना बचो किसी को कोई डावूट ओके तो चलो सभी बचे अपना ओमवर्क निकालो और जिसने नहीं किया वो अपनी जगह पे खड़े हो जाओ आज ये one tap मार देगा ओमवर्क तो हमने किया ही नहीं अरे चिंता मत कर हम बच जाएंगे बस हमें खड़े नहीं होना है सर ओमवर्क चेक नहीं करेंगे बस जो खड़े है उन्हें सजा दे देंगे सर हमने आज ओमवर्क नहीं किया है हम भूल गए सोरी अरे कोई नहीं बचो तुम लोगों ने सच बोल दिया ये मुझे अच्छा लगा और अब जो बेठा है उनका ओमवर्क में चेक करूँगा अगर नहीं किया होगा तो सिधा लोबी में बेज दूँगा अडे सासा ये तो फर्स गए अगर खड़े हो जाते तो बस जाते और जो बेठे थे उनमें से मुझे कोई भी मिल गया जिसने ओमवर्क नहीं किया तो बहुत पीटूंगा सार मैं आई गोटू टोईलेट इमर्जेंसी है नई अभी नई थोड़ी देर बाद लंच ब्रेक पड़ेगा तब जाना इपू अपना आलाम बजा देख लो सर इमर्जेंसी है फिर क्लास का एन्वार्मेंट डिग ले तो मुझे मत बोलना ठीक है चला जा यहां से नूब डिके अड़े सासा तो मुझे फशा के शड़े गए सिम कांडी कही का चलो सब अपनी अपनी ओंवर्क वाली बुक्स बार निकालो मैं चेक करने आ रहा हूँ अवे यार मैं बुक तो याद से लेखे आया था पर अभी क्यों नहीं मिल रहा है सर यह नूब मोनिटर ने अपना ओंवर्क नहीं किया है बेटा क्या यह बात सच है नहीं सर खिया है फर बुक नहीं मिल रहा है अरे बहाने बना रहा है सर यह चल जल्दी से बुक ढूंड आ सर ढूंड रहा हूँ जो मिनिट सर अगर इसकी बुक ना मिले तो इसे बहुत पिचना क्योंकि यह आपको बुदू बना रहा है औरे सर डाइमंड की कसम यार मैंने किया है पर मिल नहीं रहा है देखो सर जूठी कसम खाड़ा है वो भी डाइमंड की नालायक मोनीटर होके ओमवर्क नहीं करता है और लाल टटी तु कब से उचल रहा है चल तेरा ओमवर्क दिखा येडो सर पूरा कम्प्रीट किया है इमान डार आडमी पे सक करते हो अरे बेटा साबास गरू है मुझे तेरे पे अरे सर वोशब शोड़ो आपने बोला था जिसने होमबर्क नहीं किया होगा उसे लोबी में बेजोगे इसे भी बेजो तो लोबी में और हाँ सर आपने जबान दे थी ठीक है बचो ये ले बेटा वन टप खा और फिर रिवाइब होके अगले क्रास में आ जाना बाबु मुशाय तू कब से ओमबर्क करने लोगा मैंने मोनीटर के बेग में से उसी का ओमबर्क निकाल के सड को दिखा दिया था चलो बचो लंच ब्रेक अब लोग अपना अपना लंच कर लो शरो देखता हू सब बसरो टिफिन में क्या लाए है और वास काईलर ठूटो वड़ापा उड़ाया है और नुब्रे इसे बर्गर बोलते है और इसे वड़ापा भी बोलते है रे देखो भाई लोग आगयाई सब के टिफिन में नजर डालने अरे तुमारे बासी खाने में मैं क्या नजर डालू और भाई लोग तुम नीशे क्यों बेठे हो अरे बाबा हम डाउन टूर चे ना इसलिए हम नीचे बेठके खाना काते अरे देखो भाई लोग ये आदम और वेड क्रिमिनल तो खाने के लिए खुछ नहीं लाए और सिंखान जी हमें बलते हैं बासी खाना खावे हो अब नुब्रे आदम सासा खाना लेके नहीं आटे दो पहर तक बासी हो जाता है आदम सासा फ्रेश बनवाते हैं वोडे कमारा मास्टर से औरे आदम सासा बता क्या खाऊँगे में सोब कुछ बना दूंगा यह रिचिंग एक कामकर कराई पनीर और परोठे बना मजा जाएगा और बाबु मुसाय पनीर तो नौई है कराई खाएगा किया औरे यार आज भूप नहीं है छोड़ो हम वाश्रूम होके आते हैं कीपू जल्दी आना फिर मेरे लिए दो प्लेट चट पट गोलगा पे बना देना और शासा गोला मेरा सूटा था और वाश्रूम आप सोले गोई है ओमवर्क ना दिखाना पोड़े इसलिए अरे मैं तो कभी ओमवर्क नहीं करता हूँ सर को ऐसे ही रोज बुदू बना देता हूँ अरे सर तो नूब है एक नमबर का फुट से तो एट सोट लगते नहीं और हमें वर्ण टेप मारना सिखाते हैं अरे कौन गया है इस टोइलेट में साला डेड़ गंटे से बेठा है बार निकल कैसे कैसे लोग है घर पे अलके होके आते नहीं और यहां के वस्रूम बिगारते हैं पर यारे एक बात समझ में नहीं आई मैं तो बच गया ओमवर्क से रेड क्रिमिनल तू कैसे बचा सासा आट्टो में बार बार बसा मैंने मोनिटर के बेग में से उसी की ओमवर्क की बुक निकार ली और सर को दिखा दी और फिर सर को मोनिटर के खिलाप भरकाया फिर सर ने उसे बंचक मार दिया सोर तो बुदु है उसे तो पता भी नहीं चला कि वो बुक रेड क्रिमिनल की नहीं मोनिटर की थी नुबलो बहुत हो गया तुमारा मेरी पीट पीसे तुम ये सब बाते करते हो अड़े हम तो पीट के आगे भी करते हैं वेसे कौन बोला नुबलो तुमारा सोर बोल रहा हूँ तुम सब लोग टेरेस पे जाओ मैं एक गंटे में आता हूँ सोर आप देट गंटे से अंडर बेठे हो और अभी भी एक गंटा आपका साबून स्लो है आ नुबलो मिलो मुझे टेरेस पे अभी बताता हूँ तुमको नुबलो आज तुमारी बज़े से मैंने मेरे बच्चे मेरा मतलब है मोनीटर को पीट दिया फाल तुमें बत्तमीज अपने सर पे जोक्स मारता है नुबले तु होता कौन है मुझे बताने वाला सर ये टोईलेट में के खांदान से है धियान रखना मैं थोड़ी डड़ता हूँ इससे अगर ये टोईलेट में के खांदान से है तो मैं बाथरूम में के खांदान से हूँ सर एसी गौन क्यों निकार दा हूँ मुझे ऐसा धग दभ हो रहा है मैं सोच रहा हूँ तुझे कौन सी गन से वन टेप मारूँ चलो सारी गन से मार देता हूँ सर रहने दो मेरा सेल्फ डिफेंस ओन हो जाएगा तो भारी कर जाएगा आपको मैंना तो सर को पहले ही बोल दिया था मेरा सेल्फ डिफेंस ओन हो जाता है तो गाइस देट सिट फॉर दे वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो और चैनल पे नहे हो तो सब्सक्राइब करो और जल्दी से अपने फ्रेंज को वीडियो सेल कर दो और कोमेंट में जरूर बेटाना केशा लगा वीडियो और सुन बाबु मसा आए कोमेंट में इंस्टेग्राम की लिंक है फोलो कर लेना वरना